नमस्कार दोस्तों, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Nta ugc net विषय हिंदी की तैयारियां चली हैं हमारी, तो इसके अंतर्गत हम लोगों ने पढ़ लिया था हिंदी साहित्य के जो इतिहास के अंतर्गत आने वाले जो कुछ एक टॉपिक्स थे, जैसे आपका रासो साहित्य और आदिकाल का नामकरण वगैरह वगैरह। तो आज हम पढ़ रहे हैं दोस्तों आदिकालीन सिद्ध व Nath sahitya. तो इससे पहले हमने सिद्ध साहित्य के बारे में जान लिया था कि कौन-कौन से सिद्ध हुए हैं, और आज हम पढ़ेंगे Nath sahitya के बारे में। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। दोस्तों सबसे पहले हम देख लेते हैं नाथ पंथ को। तो जब हम कल बौद्ध या सिद्ध साहित्य के बारे में पढ़ रहे थे दोस्तों, उस वक्त हमने क्या पढ़ा था कि जो सिद्धों का आविर्भाव हुआ था वो कहाँ से हुआ था? महायान से हुआ था सिद्ध साहित्य का आविर्भाव। ठीक वहीं से ही माना जाता है कि जो नाथ पंथ है उसका उदय भी जो वज्रयान शाखा थी या महायान जो शाखा थी वहीं से क्या है, इनका आविर्भाव भी हुआ। देखिए कैसे हुआ। जब क्या हुआ, सिद्ध जो क्या थे उन्होंने क्या किया, जो पंचमकार थे, पंचमकार मतलब पांच, मौ से जो शुरू शुरुआत होती है जिन शब्दों की, देखिए मांस, मदिरा, मछली, मुद्रा, मैथुन, है ना। तो ये जो पंचमकार थे, मतलब ये जो उनकी बुराइयां थी, उन बुराइयों से क्या हुआ कि फिर जब बुराइयां बढ़ जाती हैं तो कहीं ना कहीं कुछ अच्छाइयां भी होती हैं ना उनमें, तो जब वो अच्छाइयां जागृत होने लगी, ठीक वैसे ही सिद्धों से ही क्या निकला फिर आगे, Nath sahitya का आविर्भाव हुआ। मतलब उस बुराई में से कुछ अच्छाई निकली फिर, ठीक है, जो क्या मानती थी कि ईश्वर तक पहुंचने के लिए ये जो रास्ता है जो सिद्ध अपना रहे हैं वो सही नहीं है, हमें किसी अलग रास्ते को अपनाना होगा। तो इसलिए कहा जाता है कि जो नाथ पंथ है उसका उदय बौद्धों से तो भले ही हुआ है, वज्रयान शाखा से भी हुआ है, लेकिन कहां से, सिद्ध के बाद जो उसमें कुछ अच्छा था वो निकले, वो कहलाए नाथ। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से इसका क्या माना जाता है, आविर्भाव माना जाता है नाथ पंथ का। क्लियर है। आगे देखिए, ये कहते हैं कि मत्स्येंद्र या मच्छंद्रनाथ या फिर गोरखनाथ इस पंथ को चलाने वाले माने गए हैं। तो देखिए कौन लोग इस पंथ को चलाने वाले जो मुख्यतः माने गए हैं वो है मत्स्येंद्रनाथ और गोरखनाथ। तो मत्स्येंद्रनाथ का अन्य नाम क्या है, देखिए मच्छेंद्रनाथ भी है। क्लियर है दोस्तों। तो आगे कहते हैं कि सिद्धों की भोग प्रधान साधना की प्रतिक्रिया के रूप में ही इन्होंने अपनी हठ योग साधना आरंभ की। देखिए ये मैंने आपको पहले भी बता दिया कि सिद्धों में क्या थी, जो कुरीतियां बुराइयां आ गई थी उसको दूर करने के लिए, या यूं कहें कि उससे तंग आकर इन लोगों ने क्या किया था, उसकी प्रतिक्रिया के रूप में, प्रतिक्रिया मतलब उनके खिलाफ एक तरीके से इन्होंने अपने हठ योग साधना को क्या किया, उसको आरंभ किया था। देखिए हठ योग से अभिप्राय है सूर्य और चंद्र के योग से। तो हठ योग से ये क्या मानते थे, ह और ठ। तो ह किससे है, ह का मतलब है सूर्य और ठ का मतलब है चंद्रमा, ठीक है। तो ये बात कहाँ पर कही गई है? ये बात जो गोरखनाथ जी हैं उनकी जो संस्कृत में एक रचना है सिद्धि सिद्धांत पद्धति, तो वहां पर उन्होंने ये माना है कि जो ह ठ जो ये दो हैं, ह का अभिप्राय है सूर्य और ठ का अर्थ है चंद्र, तो इनका जब योग हो जाता है तो उसको क्या कहा जाता है? हठ योग कहते हैं। क्लियर है दोस्तों? इन्होंने अपने मत का प्रचार पश्चिम के राजपूताने और पंजाब में किया। देखिए जो सिद्ध थे वो कहां पर थे? वो थे आपके पूर्व की ओर, ठीक है ना, आपका ये बिहार से लेकर के कहां तक, असम तक फैले हुए थे वो, है ना। और उन्होंने अपना गढ़ किसको बनाया था? वो वो बनाया था उन्होंने नालंदा और विक्रमशिला जो विद्यापीठ थे वहां पर वो अपना गढ़ मानते थे उसको, ठीक है। लेकिन जो नाथपंथी थे, देखिए इन्होंने अपने मत का प्रचार पंजाब में किया, राजपूताने और पंजाब में, ठीक है, पश्चिम में, ठीक है ना। तो इन्हें क्या कहा जाता था? इन्हें कनफट्टा भी कहा जाता है। तो नाथों की संख्या कितनी मानी जाती है? नौ मानी जाती है। तो नौ नाथ कौन कौन से प्रमुख हैं वो हम आगे आपको बता देंगे कि कौन कौन से हैं। तो चलिए दोस्तों, ये था नाथ पंथ के बारे में थोड़ी सी जानकारी कि नाथ कहाँ से आविर्भाव हुआ इनका और कैसे ये पंथ पे क्या क्या चीजें ये मानते हैं। आगे अब हम विस्तार से देख लेते हैं कि इनके सिद्धांत क्या क्या हैं। इनके अब प्रमुख सिद्धांतों को देख लेते हैं। तो ये देखिए, सबसे पहले क्या कहते हैं कि नारी भोग में ये विश्वास रखते हैं। देखिए इससे पहले हमने क्या पढ़ा? इससे पहले हमने सिद्ध के बारे में पढ़ा, सिद्ध साहित्य के बारे में पढ़ा, है ना। सिद्धों के बारे में जब हमने पढ़ा तो हमने देखा कि वो क्या मानते थे कि नारी जो है वो ही ईश्वर तक पहुंचा सकती है, इसलिए वो नारी का सेवन करने पर क्या बोलते थे, बल देते थे, ठीक है। लेकिन जो ये नाथपंथी हुए हैं इन्होंने इस चीज को नकारा है, इस चीज में ये विश्वास नहीं रखते थे। क्लियर है? आगे देखिए, पवित्र योग साधना को आधार बनाया। तो ये क्या मानते थे? ये पवित्र योग को आधार मानते थे, ना कि उस योग को जो सिद्ध मानते थे, है ना। अगला है कि अंत साधना प्रबल। तो अंत साधना का मतलब होता है कि अपने मन को ये क्या करना चाहते थे, एक बार एक तरीके से पवित्र बनाना चाहते थे, इसलिए ये क्या कहते थे। आगे देखिए, जो गोरखनाथ जी हैं उनकी एक महत्वपूर्ण पंक्ति है और कई बार एग्जाम में भी पूछ ली जाती है कि अवधू मन चंगा तो कठौती में गंगा। तो ये किसने कहा है? गोरखनाथ ने कहा है। तो यहां से पता चलता है कि ये मन की पवित्रता को ज्यादा तवज्जो देते थे, ठीक है ना। षटचक्र भेदन, कुंडली जागरण तथा नाद बिंदु की साधना को महत्ता। तो षटचक्र भेदन जो हमारे मतलब मन में उठने वाले जो जितनी विकार हैं उनको एक तरीके से उन विकारों को खत्म करके ही हम ईश्वर तक पहुंच सकते थे, ठीक है। जो पीछे सिद्धों ने जो बातें कही थी वो कहते थे कि भोग विलास का जीवन अगर आप जिएंगे उस तरीके से भी आप ईश्वर को प्राप्त कर सकते हैं, है ना। लेकिन ये क्या कहते हैं कि हमें अपनी काम वासना को क्या करना पड़ेगा, उसको नियंत्रित करना पड़ेगा, हमने जीवन मृत्यु के जो चक्र है उससे हमें ऊपर उठना पड़ेगा। तो षट चक्र भेदन का अभिप्राय यही है कि हमारे अंदर जितनी भी बुराइयां हैं उन चीज़ों को हमें क्या करना है, उन चीज़ों का त्याग करके ही हम क्या कर सकते हैं, ईश्वरत्व को प्राप्त कर सकते हैं। क्लियर है दोस्तों? अगला है कि जीवन के प्रति सहज और संतुलित दृष्टि। तो जीवन, इसका मतलब साधारण सा यही है कि सादा जीवन और उच्च विचार वाली बात को मानते थे। हिंदू मुस्लिम एकता पर बल, ऑब्वियस सी बात है, जो लोग इस तरीके का जीवन जीने की कल्पना करते हैं तो वो किसी भी धर्म और जाति या फिर मजहब की बात नहीं करेंगे। क्लियर है दोस्तों? अगला है देखिए, गुरु की महिमा को ये मानते हैं। जब हम षट चक्र का जिक्र आता है तो वहां पर क्या देखते हैं हम कि गुरु की महिमा को ही माना जाता है, सबसे बेहतर माना जाता है। ठीक है, तो ये भी क्या मानते हैं कि गुरु के बिना ज्ञान नहीं मिलता। ठीक है, तो यहां पर ये जो गोरखनाथ जी हुए हैं, देखिए फिर से उनकी पंक्ति आ गई कि गुरु बिना ज्ञान न पाइला रे भाईला, है ना। तो कि गुरु के बिना ज्ञान का मिलना असंभव है, ये मानते हैं। कौन मानते हैं? नाथ। तो ये थे दोस्तों नाथों के कुछ एक सिद्धांत। तो यहां से हमें थोड़ी सी अब एक तरीके से क्या है, एक तरीके से हमें एक पृष्ठभूमि तैयार हो रही है हमारे लिए जो हम आगे पढ़ेंगे भक्तिकाल के लिए। तो बहुत सारी आपको इसमें क्या चीज़ें दिख रही हैं जो भक्तिकालीन आप साहित्य जब पढ़ेंगे तो वहां पर आप देखेंगे, जब आप कबीर को पढ़ेंगे, ठीक है, जो निर्गुण धारा के कवि हैं, तो वहां पर भी आप देखेंगे कि जितने इनके सिद्धांत हैं वो कहीं ना कहीं इन चीज़ों से निकलते हुए हैं, है ना। ठीक है, तो इनको अब हमें क्या है, इन सिद्धांतों को अब हमें थोड़ा सा ध्यान से देखना पड़ेगा कि क्या क्या ये कहते हैं। यही हमारे लिए आगे का मार्ग प्रशस्त करने जा रहे हैं भक्तिकालीन साहित्य के लिए। क्लियर है दोस्तों? तो चलिए आगे हम देख लेते हैं जो nath sahitya हुआ है, या यूं कहें कि कौन कौन से साहित्यकार हैं या कौन कौन से नाथ हैं, है ना, नवनाथों में से कौन प्रमुख हैं। देखिए इनमें से सर्वप्रमुख जो माना जाता है देखिए वो है गोरखनाथ। तो ये नाथ पंथ के आरंभकर्ता माने जाते हैं। तो आरंभकर्ता यहाँ पर वर्तनी अशुद्ध हो गई है, इसको आप करेक्ट कर लीजिएगा कि ये नाथ पंथ के आरंभकर्ता माने जाते हैं। कौन? गोरखनाथ। तो मच्छंद्रनाथ या मत्स्येंद्रनाथ या मीननाथ, देखिए ये सब एक ही नाम है, तो ये इनके गुरु माने जाते हैं। किनके गुरु? गोरखनाथ के गुरु माने जाते हैं मत्स्येंद्रनाथ। कई बार पूछा जाता है एग्जाम में कि गोरखनाथ के गुरु का नाम क्या है। ठीक है, तो इन्हें मिश्र बंधुओं ने हिंदी का प्रथम गद्य लेखक माना। तो देखिए अगर इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि मिश्र बंधुओं ने हिंदी का प्रथम गद्य लेखक किसे माना है, तो वो है गोरखनाथ ही। क्लियर है दोस्तों? अगला है कि शंकराचार्य के बाद इतना प्रभावशाली और इतना महिमान्वित भारतवर्ष में दूसरा नहीं हुआ। तो ये आचार्य आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने ही इनके बारे में ये दो पंक्तियां कही हैं। दूसरी है कि गोरखनाथ अपने युग के सबसे बड़े नेता थे। ठीक है, तो उस वक्त सच में ही एक तरीके से ये सबसे बड़े नेता थे। जब वामाचार अपने चरम पर था तब इन्होंने क्या किया, ईश्वरत्व तक पहुंचने का मार्ग प्रशस्त किया। क्लियर है दोस्तों? तो इसलिए इनको क्या कहा जाता है कि ये अपने युग के सबसे बड़े नेता थे। आगे देखिए दोस्तों कि जो पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल थे, इन्होंने इनकी चौदह ग्रंथ प्रामाणिक माने हैं। कितने ग्रंथ माने हैं? चौदह ग्रंथ प्रामाणिक माने हैं, जबकि कहा यह जाता है कि इनकी चालीस रचनाएं हैं। देखिए क्या माना जाता है कि 40 रचनाएं किसकी हैं? गोरखनाथ जी की हैं। लेकिन पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल, जिन्होंने हिंदी साहित्य में सबसे पहले क्या किया था, हिंदी साहित्य में सबसे पहले जिन्होंने पीएचडी की थी, ठीक है, तो वो क्या मानते हैं कि इनके कितने ग्रंथ हैं? 14 प्रामाणिक ग्रंथ हैं। और इन्होंने इनके 14 ग्रंथों को क्या किया था? गोरखबानी के नाम से संकलित किया था, ठीक है, और फिर उसका संपादन भी किया था। किसने? पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल ने, गोरखबानी नाम से। क्लियर है दोस्तों? तो ये था गोरखनाथ के बारे में थोड़ी सी जानकारी। आइए अब हम देख लेते हैं कि गोरखनाथ की जो प्रमुख रचनाएं हैं उनके बारे में जान लेते हैं थोड़ा सा। देखिए इनकी जो प्रमुख कृतियां हैं जो गोरखबानी में संकलित हैं, जो किसने माना है? पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल ने माना है कि 14 हैं। ये यहां पर आप देख रहे होंगे, जिनमें शब्द, पद, शिष्यादर्शन, प्राण संकली, नरवबोध इत्यादि, ये ज्ञान चौंतीसा, पंचमात्रा इत्यादि, ये मतलब कुछ एक हैं इनकी 14, आप इनको देख लीजिएगा। संस्कृत भाषा में लिखे इनके ग्रंथ है, देखिए सिद्ध सिद्धांत पद्धति, विवेक मार्तंड, शक्ति संगम तंत्र, तो मतलब ये कुछ प्रमुख कृतियां हैं इनकी। आप इनको भी वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं कि ये ये इनकी रचनाएं हैं। हालांकि इनके बारे में कुछ ज़्यादा जानकारी नहीं मिलती है, जितना कुछ था वो मैंने आपके बीच में रख दिया है। तो चलिए दोस्तों आगे देख लेते हैं हम कि इसके अलावा जो अन्य नाथपंथी हुए हैं वो कौन कौन से हैं। तो सबसे पहले देखिए जो पहला बिंदु है वो कहता है कि आदिनाथ को परवर्ती संतों ने शिव माना है। तो जो आदिनाथ थे उनको परवर्ती संत क्या मानते थे? शिव मानते थे, ठीक है। शुक्ल जी देखिए क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि नाथ परंपरा में मत्स्येंद्र नाथ के गुरु जलंधर नाथ माने जाते हैं। भोट के ग्रंथों में भी सिद्ध जलंधर आदिनाथ कहे गए हैं। जलंधर ने ही सिद्धों से अपनी परंपरा अलग की और पंजाब की ओर चले गए। पंजाब का जलंधर शहर उन्हीं का स्मारक जान पड़ता है। देखिए ये क्या कहते हैं कि जो आदिनाथ कहे गए हैं वो कौन है? वो जलंधर नाथ ही हैं, ठीक है ना। और इन्होंने क्या किया, सिद्धों से अपनी परंपरा अलग कर दी और पंजाब की ओर चल पड़े। मतलब कहने का अभिप्राय कि पूर्व से ये कहाँ की ओर चल चल पड़े, पश्चिम की पश्चिम की ओर चल पड़े। और उसके बाद पंजाब के जलंधर शहर का ये कहता है कि वो जो नाम पड़ा है उन्हीं का एक तरीके से क्या है, स्मारक जान पड़ता है, ठीक है। आगे कहते हैं कि नाथ संप्रदाय में जलंधर को बालनाथ कहा जाता है। तो देखिए बालनाथ का टीला है ना, तो वो क्या कहा जाता है कि नाथ संप्रदाय में जलंधर को ही बालनाथ कहा जाता है। तो बालनाथ का टीला जो नमक के पहाड़ का एक वर्णन आता है, है ना, तो वहां पर क्या था, ये जो रहते थे बालनाथ योगी, है ना, कई दिनों तक माना जाता है कि वो वहां पर रहे, तो उसको कहा जाता है, इसलिए इनको क्या कहा है, कहा जाता है जलंधर को बालनाथ, ठीक है। आगे देखिए नाथों में रसायनी नागार्जुन को माना जाता है। तो इनके बारे में इतनी ही जानकारी है कि ये नागार्जुन जो थे ये क्या माने जाते हैं, नाथों में रसायनी माने जाते हैं। आगे की चौरंगीनाथ गोरक्षनाथ के शिष्य थे और यह पूरन भगत नाम से प्रसिद्ध हुए। तो ये थी दोस्तों नाथपंथ के बारे में थोड़ी सी जानकारी। हालांकि यहाँ से हमें ज़्यादा साहित्य नहीं मिलता है, लेकिन फिर भी जो गोरखनाथ ने एक बैकग्राउंड जैसा तैयार कर लिया था किसके लिए, आगे आने वाले अन्य साहित्यकारों के लिए जो उनके बाद के साहित्यकार थे। खासकर ये माना जाता है कि जो कबीर दास जी हुए हैं, उनमें कहीं ना कहीं गोरखनाथ के कुछ एक चीज़ें दिखती हैं, जो हमें पीछे अभी जो इनके सिद्धांत थे वहाँ से हमें थोड़ा सा जानकारी भी मिल गई होगी, कबीर भी उन्हीं चीज़ों को एक तरीके से मानते हैं। तो ये था दोस्तों नाथपंथ। अब देख लेते हैं कि जो नवनाथ थे, जो नौ नाथ थे, देखिए इनकी संख्या नौ मानी गई है। गोरक्ष सिद्धांत संग्रह में इनके जो नाम है वो इस तरीके से हैं, आप इमेज में सही तरीके से देख पा रहे होंगे। और डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने नवनाथों की संख्या जो है अलग से बताई है। तो ये चीज़ें हैं दोस्तों जो नवनाथ हैं, आप इनको देख लीजिएगा। तो ये था दोस्तों Nath sahitya और इसके अंतर्गत आने वाले जो प्रमुख नाथपंथी। और फिलहाल आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए, और हाँ, चैनल को subscribe करना ना भूलें। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।